Hey guys welcome back to another video. तो भाई लोगों फिर से एक वीडियो लेके आ चुका हूँ। ये थोड़ी टेक से रिलेटेड होने वाली है। अब I know काफ़ी लोग यार स्ट्रीमिंग करते हैं, बट एक मेजर इशू बहुत आता है सबके साथ, वो है ऑडियो का। ऑडियो क्वालिटी जो होती है वो इतनी अच्छी नहीं हो पाती यार, और उसमें काफ़ी लोग स्ट्रगल कर जाते हैं। काफ़ी लोगों को पता नहीं होता कि अपनी माइक की सेटिंग्स में क्या पंगे लेने हैं, क्या करना है, कुछ समझ नहीं आता, क्योंकि हर एक इन्वायरमेंट डिफरेंट होता है। किसी का रूम डिफरेंट है, किसी के पास बड़ा रूम है, किसी के पास छोटा रूम है, माइक दूसरा है आपके पास, किसी के पास माइक है ही नहीं, हेडफोन का माइक यूज़ कर रहे हैं। तो ऐसे बहुत सारे इशू आते हैं माइक क्वालिटी में जब वो स्ट्रीम करते हैं। होता क्या है, आपके पंखे की आवाज़ आने लग जाती है जब आप स्ट्रीम कर रहे हो, आपके कीबोर्ड की आवाज़ आने लग जाती है जब आप स्ट्रीम कर रहे हो। तो ऐसे बहुत सारे इशू आते हैं। तो उन्हीं इश्यूज को आज मैं आप लोगों के सामने फिक्स करके दिखाऊंगा। तो लेट्स गो गाइस, स्टार्ट करते हैं ट्यूटोरियल। <laughs> करंटली जो मैं रिकॉर्ड कर रहा हूँ यहाँ पे मेरा फैन भी ऑन है, माइक के साथ कुछ छेड़खानी नहीं की है, कोई फिल्टर नहीं लगाए है माइक पे, डिफ़ॉल्ट माइक सेटिंग्स पे मैं रिकॉर्ड कर रहा हूँ। यही मेरा इन्वायरमेंट है। एक बार मैं दो सेकंड के लिए साइलेंट हो जाता हूँ। तो एक चीज़ और करके दिखा देता हूँ, मैं अपने कीबोर्ड का साउंड भी सुना देता हूँ। मेरे पास मैकेनिकल कीबोर्ड है तो उसकी आवाज़ भी कितनी आती है बिल्कुल डिफ़ॉल्ट सेटिंग्स पर। तो मैं कुछ टाइप कर देता हूँ ऐसे ही छोटा मोटा और आप लोगों को पता चल जाएगा। Let's go. तो आई होप आप लोगों को अभी क्लियर हो गया हो। तो गाइस दो मिनट पहले आपको मैंने डेमो दिया, पंखे की आवाज़ आ रही थी बैकग्राउंड में और कीबोर्ड साउंड आ रहा था। मेरा मैकेनिकल कीबोर्ड है तो मैकेनिकल कीबोर्ड की साउंड बहुत ज़्यादा आती है, जैसा कि आप लोग जानती हो वो टिक टिक बहुत ज़्यादा करते हैं। तो अब मैंने RTX voice enable कर दिया है, तो आप लोगों को अब दिखाता हूँ साउंड क्वालिटी में कितना डिफरेंस आया है। आई होप आप लोगों को बैकग्राउंड साउंड तो आ ही नहीं रहा होगा। चलिए अब आपको टाइप करके भी दिखा देता हूँ। अभी मैं टाइप करने वाला हूँ, ये लो। तो गाइज मैंने टाइप भी कर दिया आप लोगों के सामने। आई होप आप लोगों को क्लियर डिफरेंस दिख गया होगा कि ये सॉफ्टवेयर कितना काम करता है। तो चलिए अब इसी के बारे में बात करते हैं। तो भाई लोगों, अगर आपको भी ऐसी ही अपनी माइक की क्वालिटी एकदम चकाचक करनी है तो उसके लिए कुछ रिक्वायरमेंट्स हैं। चलिए वो रिक्वायरमेंट्स मैं आप लोगों को बता देता हूँ। पहली रिक्वायरमेंट है आपकी ग्राफिक कार्ड। आपका ग्राफिक कार्ड rtx वाला होना चाहिए, GTX वाले पे ये चीज़ नहीं चलने वाली। तो इसके लिए पहली बात तो आपके पास rtx कार्ड होना चाहिए। मेरे पास है RTX 2060 super founders edition. तो ये तो पहली रिक्वायरमेंट हुई। दूसरी रिक्वायरमेंट, आपके जो क्या कहते हैं ग्राफिक ड्राइवर्स हैं पीसी के अंदर, वो अप टू डेट होने चाहिए। अगर आपने अप टू डेट नहीं कर रखे तो फटाक से उनको अपडेट कर लो। अगर किसी को नहीं पता nvidia के ग्राफिक कार्ड के लिए ड्राइवर्स कहाँ से डाउनलोड करने हैं, तो आपको सिर्फ गूगल पे जाना है और N V I D I A Nvidia GeForce एक्सपीरियंस लिख देना है और ये आपके, आपको एक सॉफ्टवेयर डाउनलोड करना पड़ेगा जी फोर्स एक्सपीरियंस। जब आप इसको इंस्टॉल कर लोगे अपने पीसी में, ऑटोमेटिकली ये डिटेक्ट कर लेगा आपके ड्राइवर्स और आपके पीसी में इंस्टॉल हो जाएंगे। ठीक है गाइस, आगे बढ़ते हैं। तो गाइस आपको क्या करना है, इस सॉफ्टवेयर के लिए आपको जाना पड़ेगा गूगल पे, वहां पे टाइप कीजिए nvidia RTX voice। जो पहली वेबसाइट आएगी उस पर जाके आपको ये वाला सॉफ्टवेयर डाउनलोड करना है, डाउनलोड दी ऐप। यहाँ पे इन्होंने पूरा प्रोसीजर दे रखा है कि आपको सेटअप कैसे करना है, क्या चीज़ करनी है ओबीएस में करने के लिए, डिस्कॉर्ड पे करने के लिए। लेकिन मैं आपको एक दूसरा तरीका बताऊंगा जो कि इस तरीके से फार बेटर है और एक्चुअली मेरे को माइक में कुछ इश्यूज भी आ रहे थे इस तरीके से, जो कि वो भी फिक्स हो गए। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो मैंने सॉफ्टवेयर ऑलरेडी डाउनलोड कर रखा है गाइज, ये रहा rtx का और यहाँ पे आपको सिलेक्ट करना है अपना माइक। मेरे पास देखिए तीन माइक कह सकते हैं, एक तो वेबकैम का माइक हो गया, एक ये मेन डेडिकेटेड माइक हो गया और एक मेरे हेडफोन का माइक हो गया। तो मुझे जो माइक सिलेक्ट करना है, मुझे करना है ये वाला और मैंने यहाँ पे ऑलरेडी सिलेक्ट कर रखा है ATR यानी कि ऑडियो टेक्निका का यूएसबी माइक है ये। इसके बाद आपको क्या करना है, इसके बाद आपको जाना है अपने ओबीएस में। काफी लोग आपको ट्रेडिशनल मेथड सजेस्ट करेंगे कि अपना आपका जो माइक है, जो आपका डिफॉल्ट माइक है, उसकी ऐसे सेटिंग्स में जाने का, प्रॉपर्टीज में जाने का और यहाँ पे सिलेक्ट करने का आपको क्या कहते हैं nvidia RTX voice select करने का। लेकिन ये वाला मेथड आपको मैं सजेस्ट नहीं करूंगा। आपको यहाँ पे डेडिकेटेड एक ऑडियो इनपुट कैप्चर बनाना है। तो ये यहाँ पे ऑलरेडी देखो शो कर रहा है, मेरे को अपने ओरिजिनल माइक की जरूरत भी नहीं है। जो भी काम होगा आपका ऑडियो इनपुट कैप्चर में होगा। ऑडियो इनपुट कैप्चर में जाके आपको जाना है प्रॉपर्टीज में। जब आप ये सिलेक्ट करोगे ना, क्या कहते हैं, जब आप यहाँ पे लेट्स से ऐसे ऑडियो इनपुट कैप्चर सिलेक्ट करोगे, ओके करोगे, तब यहाँ पे डिफॉल्ट मांगेगा, तो आपको यहाँ पे सिलेक्ट करना है। तो गाइज ये तो आपने सेट कर लिया, अब आपको क्या करना है, तो गाइज एक सेटिंग और है जो आपको करनी है। जैसे कि आप लोगों को पता है rtx voice में थोड़ा डिले ऐड हो जाता है। जब आप बोलोगे ना तो आपकी आवाज़ पहले आ जाएगी, लेकिन आपका जो मुंह है वो फिर भी हिल रहा होगा। तो ये चीज़ आपको नहीं चाहिए स्ट्रीमिंग में या रिकॉर्डिंग में। तो आपको क्या करना पड़ेगा, आपको जाना है सेटिंग्स में, ये गियर वाले आइकन में एडवांस ऑडियो प्रॉपर्टीज में जाके आपको हंड्रेड एम एस, ये देख रहे हो sync offset, audio input capture का सिंक ऑफसेट आपको हंड्रेड एम एस करना है। इससे आपका जो सिंक है वो एकदम बराबर हो जाएगा, आपके लिप्स के साथ आपकी आवाज़ बराबर निकलेगी। तो ये थी गाइस कुछ सेटिंग्स आपकी ऑडियो क्वालिटी को एकदम एक नंबर बनाने की। एक चीज़ गाइस मुझे rtx voice की थोड़ी बेकार लगती है, वो ये है कि आपका जो माइक है वो एकदम आपके मुंह के आगे होना चाहिए और ज़्यादा दूर नहीं होना चाहिए, और आपका मुंह जो है वो ज़्यादा इधर से उधर लेफ्ट से राइट नहीं हिलना चाहिए। अगर ये ज़्यादा होगा तो वो थोड़ा ऐसी आवाज़ हो जाती है बंद बंद सी, जैसे कि आपका मुंह किसी ने पानी में घुसा दिया हो, तो ऐसा सा सीन हो जाता है। बट हाँ, ओवरऑल ये सारी नॉइस ब्लॉक कर देगा, आपके पंखे की आवाज़, आपके बाहर लेट से कोई ताले चाबी वाला आया उसकी आवाज़ ब्लॉक कर देगा। बहुत ही तगड़ा नॉइस कैंसिलेशन सॉफ्टवेयर है और जिनके पास rtx कार्ड है भाई गो फॉर it. और स्ट्रीमिंग करते हो तो बहुत ही अच्छी क्वालिटी होने वाली है, जैसे कि मैंने आप लोगों को डेमो में दिखाई दिया।
जीरो वॉइस आ रही थी मेरे कीबोर्ड की, जो कि इतनी आवाज़ करता है। तो आई होप गाइस ये ट्यूटोरियल आपको पसंद आया हो। पसंद आया तो यार लाइक और सब्सक्राइब करना बनता है। मिलते हैं अगली वीडियो में। आपका स्कल भाई भी साइनिंग ऑफ। जय हिंद, वंदे मातरम। एक चीज़ और, अगली वीडियो की मैं हिंट दे देता हूँ, अगर आप लोग अभी तक बने रहे वीडियो पे तो अगली वीडियो होने वाली है मेरे मॉनिटर की। मॉनिटर का रिव्यू करने वाला हूँ मैं, ऑलमोस्ट एक साल हो गया इसको यूज़ करते करते। तो मिलते हैं अगली वीडियो में। Bye bye guys.